हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज आपको लिए बहुत ही सुंदर सा रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि बच्चे लोग के लिए आप लोग breakfast में उन लोग को दे सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होने के साथ साथ बहुत टेस्टी भी है। तो ये ठंड में बच्चे लोग बहुत सारा वेजिटेबल्स नहीं खाते हैं, तो जिन लोग वेजिटेबल्स नहीं खाते हैं तो इस तरह से बना के आप लोग दे सकते हैं। तो चलिए मैं इसे कैसे बनाती हूँ ये रेसिपी आप लोग को मैं दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, पहले हम लोग कढ़ाई ले लेंगे। तो कढ़ाई को मैं यहाँ पे गरम करने रख दी हूँ और कढ़ाई हमारा गरम भी हो गया है। और इसमें मैं यूज़ कर रही हूँ रिफाइंड ऑयल। तो यहाँ पे दो से तीन टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। उसके बाद मैं छोटा छोटा काट के रखी थी प्याज, उसको ऐड कर दी हूँ। प्याज को हल्का ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज थोड़ा सा हल्का फ्राई होने के बाद इसमें ऐड करेंगे गोटा जीरा और गोटा जीरा को थोड़ा सा चटकने देंगे। तो जब गोटा जीरा हमारा थोड़ा हल्का सा चटकने लगे, उसी टाइम हम लोग जो वेजिटेबल्स काट के रखे थे वो वेजिटेबल्स को ऐड करेंगे। तो आपके बच्चे जो जो वेजिटेबल्स नहीं खाते हैं उसको यहाँ पे आप लोग ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आज ले रही हूँ थोड़ा सा बीन्स, उसको मैं छोटा छोटा काटी हूँ, देख सकते हैं। तो बीन्स, उसके बाद यहाँ पे मैं ग्रेटिंग किया हुआ है गाजर, उसको ऐड करूँगी। उससे पहले मैं थोड़ा सा मसाला यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। तो मसाला में थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड कर दी और आपको जो जो पसंद है मसाला उसी हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं। तो मसाला जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जो भी मसाला आपके पास अवेलेबल है उसको यहाँ पे आप लोग ऐड कर सकते हैं। तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, वेजिटेबल्स नहीं खाते हैं। तो स्पेशली मेरे बच्चे भी बहुत सारे वेजिटेबल्स नहीं खाते हैं। तो मैं इस तरह से उन लोग को बना के जब देती हूँ तो उन लोग खुशी से खा लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे ग्रेटिंग किया हुआ मैं गाजर, अभी एक गाजर यहाँ पे ग्रेट करके रखी थी, तो गाजर भी यहाँ पे मैं ऐड कर दी। आपके पास फूल गोभी, पत्ता गोभी या जो भी सब्ज़ी आप लोग बच्चे लोग को पसंद नहीं है उसी सब्ज़ी से आप उनको खिला सकते हैं बना के, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो लास्ट में यहाँ पे अभी स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और इसको हल्का सा पका लेते हैं थोड़ा सा बीन्स को। गाजर तो ऐसे जल्दी पक जाता है, तो थोड़ा सा मैं ढक्कन लगा देती हूँ। और ढक्कन लगाने के बाद इसको दोबारा से चलाएंगे। मैं इसी टाइम मिला रही हूँ गरम मसाला पाउडर एक चम्मच। तो यहाँ पे गरम मसाला पाउडर को मिला लेती हूँ अच्छा से।
तो देखिए हमारा सब्ज़ी लगभग हो गया है, देख सकते हैं सॉफ्ट हो गया बीन्स भी। आप हरी मटर भी मिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैं चावल बना के रखी थी, तो चावल ही यहाँ पे मैं ऐड कर दी। ये देखिए, तो चावल को अच्छा से इसके साथ मिला लेते हैं। आप लोग के पास अगर बचा हुआ चावल है तो उसको इस तरह से बना सकते हैं। ये हो गया आपका पुलाव टाइप का। तो आप लोग अपने बच्चे को टिफ़िन में दे सकते हैं, ब्रेकफास्ट में खिला सकते हैं, बच्चे खुशी से खा लेते हैं। और मैं थोड़ा सा यहाँ पे हल्का हल्का मिठास के लिए मैं थोड़ा सा चीनी ऐड करूँगी। आपको अगर चीनी नहीं पसंद है, आपके बच्चे चीनी नहीं खाते हैं, मिठास नहीं पसंद है तो आप मिठास मत डालिएगा। तो मैं यहाँ पे हल्का चीनी ऐड कर रही हूँ, हल्का सा, हल्का हल्का मीठा पसंद है मेरे बच्चे लोग को। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा जो मूंगफली है उसको मैं थोड़ा रोस्ट की थी, सूखा सूखा ही, वही मूंगफली यहाँ पे मैं ऐड कर दी हूँ और उसके साथ मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा आज का जो रेसिपी है बन के रेडी हो गया है। आप लोग अपने बच्चे लोग को खिला सकते हैं, खुद भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी है एंड टेस्टी है। तो आशा करती हूँ आज का रेसिपी आप लोग को पसंद आया होगा। तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।